केंद्रीय चुनाव आयोग ने पूर्वोत्तर के तीन राज्यों में चुनावी बिगुल बजा दिया है। त्रिपुरा, मेघालय और नागालैंड में चुनावी तारीखों का ऐलान हो गया है। इसी के साथ चुनाव आयोग ने कई महत्वपूर्ण बातें कही हैं। इन राज्यों में जहां त्रिपुरा में बीजेपी की सीधे सरकार है, तो वहीं नागालैंड और मेघालय में सहयोगी दलों के साथ बीजेपी सत्ता में है। पूर्वोत्तर के तीन राज्यों त्रिपुरा, मेघालय और नागालैंड के विधानसभा चुनाव का ऐलान हो गया है। मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार ने बताया कि त्रिपुरा में 16 फरवरी और मेघालय, नागालैंड में 27 फरवरी को मतदान होगा। तीनों ही राज्यों में चुनाव के नतीजों की घोषणा 2 मार्च को होगी। तीनों ही राज्यों में 60-60 सदस्यीय विधानसभा सीटें हैं।
As you may be aware, the term of legislative assemblies of the three states of Nagaland, Meghalaya and Tripura are respectively coming to an end on 12 March, 15 March, 22 March. तीनों असेंबलीज का जो टर्म है वो इस दिन खत्म हो रहा है। The three states have 60 assembly constituencies each. Nagaland has 59 STs and just one general. Meghalaya 57 STs and 5 general, whereas Tripura has 30 general, 10 SCs and 20 STs. So friends,
चुनाव की घोषणा करते हुए मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार ने कहा कि तीनों चुनावी राज्यों की खास बात यह है कि यहां पर वोट डालने वाली महिला मतदाताओं की संख्या पुरुषों के मुकाबले ज्यादा रहती है। पिछले विधानसभा चुनाव में वोट डालने वाली महिलाओं की संख्या नागालैंड में 86%, मेघालय में 87% और त्रिपुरा में 91% रही है। मुख्य चुनाव आयुक्त ने कहा है कि तीनों राज्यों में कुल 62.8 लाख मतदाता होंगे। नागालैंड में 13.09 लाख, मेघालय में 21.61 लाख और त्रिपुरा में 28.13 लाख मतदाता होंगे। तीनों राज्यों में कुल 31.47 लाख महिला मतदाता होंगी। इनमें त्रिपुरा में सबसे ज्यादा 13.98 लाख महिला वोटर रहेंगी। तीनों राज्यों में कुल 1.76 लाख मतदाता ऐसे होंगे जो पहली बार वोट डालेंगे। मेघालय में सबसे ज्यादा 81,443 मतदाता 18 से 19 साल के होंगे जो पहली बार मतदान करेंगे।
there are 2.28 lakh voters who have been added in these three states, and as per the roll published, there are 97,000 voters who are 80 plus, and there are 31,700 voters who are PWDs, and 100 plus voters number is 2,600. And we have given great emphasis for inclusion of these voters. सभी DOs को इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं कि इन सबके वोट्स लेने के लिए फॉर्म 12D के माध्यम से जो व्यवस्था है, अगर वो लोग पोलिंग स्टेशन पे किसी कारणवश नहीं आ सकते, जरूर वोट दिलाएं।
There are more than 1.7 lakh, 6 lakh voters who are 18 to 19 years as per the SSR.
त्रिपुरा में इस वक्त बीजेपी की सरकार है, वहीं नागालैंड में एनडीपीपी के रिफ्यू रियो मुख्यमंत्री हैं। मेघालय में एनसीपी के कोनराड संगमा की सरकार है। दोनों राज्यों में बीजेपी सत्ताधारी गठबंधन का हिस्सा है। नागालैंड विधानसभा का कार्यकाल 12 मार्च, मेघालय विधानसभा का 15 मार्च और त्रिपुरा विधानसभा का कार्यकाल 22 मार्च को समाप्त हो रहा है। त्रिपुरा में पिछले 5 दशक के राजनीतिक इतिहास में यहां कांग्रेस और सीपीएम हमेशा से एक दूसरे के धुर विरोधी रहे हैं। कभी कांग्रेस तो कभी सीपीएम की सत्ता यहां पर रही है। साल 2018 में बीजेपी ने यहां दोनों ही पार्टियों को बड़ा झटका दिया। विधानसभा चुनाव में बीजेपी ने सत्ता हासिल कर ली। बिप्लब कुमार देव मुख्यमंत्री बने, लेकिन बीजेपी ने बाद में बिप्लब देव की जगह मानिक साहा को मुख्यमंत्री बना दिया। अब साहा पर बीजेपी की सत्ता में वापसी कराने की जिम्मेदारी होगी। वहीं चुनाव से ऐन पहले कांग्रेस और सीपीएम साथ आ गए हैं। इधर मेघालय में साल 2018 में राज्य में नेशनल पीपुल्स पार्टी एनपीपी और बीजेपी गठबंधन की सरकार बनी थी। कांग्रेस सबसे बड़ी पार्टी के रूप में उभरी थी, हालांकि बहुमत के आंकड़े से दूर रह गई थी। चुनाव में अलग अलग लड़े एनसीपी बीजेपी ने गठबंधन किया। एनपीपी के कोनार्ड संगमा मुख्यमंत्री बने। वहीं नागालैंड में 2018 के विधानसभा चुनाव से पहले सत्ताधारी नगा पीपुल्स फ्रंट यानी एनपीएफ दो टुकड़ों में बट गया। बागियों ने नेशनलिस्ट डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी बनाई। पार्टी के बड़े नेता और राज्य के मुख्यमंत्री रहे नेफियो रियो बागी गुट के साथ चले गए। चुनाव से पहले एनपीएफ ने बीजेपी से गठबंधन तोड़ लिया। बीजेपी और एनडीपीपी ने मिलकर चुनाव लड़ा। एनडीपीपी को 17 तो बीजेपी को 12 सीटों पर जीत मिली। गठबंधन सत्ता में आया और नेफियो रियो मुख्यमंत्री बने। चुनाव आयोग ने त्रिपुरा, मेघालय और नागालैंड में चुनाव की घोषणा के साथ ही 6 राज्यों की 7 विधानसभा और लोकसभा सीटों पर उपचुनाव की प्रक्रिया और तारीखों की भी घोषणा कर दी है। जिन सीटों के लिए उपचुनाव की घोषणा की गई है उनमें अरुणाचल प्रदेश, झारखंड, पश्चिम बंगाल और तमिलनाडु की एक एक विधानसभा सीट के साथ ही महाराष्ट्र की 2 विधानसभा सीटें शामिल हैं। इसके अलावा केंद्र शासित प्रदेश लक्षद्वीप की एक लोकसभा सीट पर भी उपचुनाव की घोषणा कर दी गई है। जाहिर है साल 2023 में 9 राज्यों में चुनाव होना है और इसी के साथ पूर्वोत्तर के 3 राज्यों में चुनावी बिगुल बज गया है। त्रिपुरा, मेघालय और नागालैंड में चुनावी तारीखों के ऐलान के साथ ही अब चुनावी मुकाबला भी शुरू हो गया है। कैमरामैन विदर्भ के साथ प्रदीप कुमार, total news, Delhi.